StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
तंजानिया की एक ट्राइब, ट्राइब का नाम है हर्जा, और इस ट्राइब में 3 से 4 साल के बच्चों को हाथ में तीर, धनुष और कमान पकड़ा दिए जाते हैं, खेलने के लिए नहीं, शिकार करने के लिए, अपना खाना शिकार करके लाने के लिए। और शिकार वो करते हैं किसका, जाहिर सी बात है चीते का नहीं करेंगे, किसी बड़े एनिमल का नहीं करेंगे, वो शिकार कर रहे होते हैं रोडेंट्स का, लिजर्ड्स का और भी कई सारे एनिमल्स का, जो कि काफ़ी ज़्यादा छोटे होते हैं साइज में, आकार में अगर आप बात करते हो तो। और 5 से 6 साल की उम्र में ये 75% तक अपना खुद का खाना जो है वो कुक कर सकते हैं। तो एक सेल्फ डिपेंडेंसी आपको देखने को मिल रही है इतने छोटे छोटे बच्चों को। और अगर आप कंपेयर करें मॉडर्न सोसाइटीज़ में बहुत ही लेथार्जी की तरफ हमारा सो आप कह लो एक सोशल पैराडाइम शिफ्ट होते हुए देखने को मिल रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी पैराडाइम को होलिस्टिकली, Anthropology की भाषा में कहे तो होलिस्टिकली पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं, इसका कल्चरल और इन्वायरमेंटल बेसिस जानने वाले हैं। कंटिन्यूटी में ये है, आपको पता है कि हमारा कौन सी सीरीज यहाँ पे चल रही है, आप लोग की बहुत डिमांड थी जिसके बेसिस पे हमने इसको स्टार्ट किया, यहाँ पे शुरू किया है। और ये है हमारी Ember & Ember की कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज, जहाँ पे हमने पहले लेक्चर में क्या देखा, वाई Anthropology जो Chapter 1 है उसमें के अलग अलग पार्ट्स को, scope को हमने देख लिया, Anthropology की definition या फिर Anthropology का मतलब क्या है, उसका एक तरीके से लिंग्विस्टिक फॉर्म में उसका एटिमोलॉजिकल बेसिस क्या है उसको हमने देखा। ये Part 2 है of the same Chapter 1, ठीक है, ये कोई Chapter 2 अभी हमने स्टार्ट नहीं किया है। Let me fix the mic for second. तो ये हमारा सेम आपका चैप्टर है, बस उसका Part 2 है। और यहाँ पे आप जाहिर सी बात है जो पार्ट हमारे वहाँ पे रह गए थे, बच गए थे, वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए let's move straight jump to the topic. पर उससे पहले एक और खास अनाउंसमेंट जो आपके साथ हम शेयर कर चुके हैं, and again we are to share with you, हमारा Anthropology का जो ऑप्शनल का लाइव बैच है, बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे, डीएम्स आ रहे थे कब से स्टार्ट होने वाला है, तो लीजिए स्टार्ट होने वाला है। डेट्स आप सबको पता है, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल से हमारा रेगुलरली ये बैच चलने वाला है, from what timing, 1 PM onwards. तो अगर आप तक आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप लिंक में जाइएगा वीडियो के नीचे, या फिर StudyIQ के पोर्टल पे, वेबसाइट पे जाके आप कोर्स में एनरोल हो सकते हैं। और वो सब्जेक्ट जो हमने कई बार डिस्कस किया है, इकलौता और मेजर ऑप्शनल है जो 10.5 का सक्सेस रेट लेके चल रहा है, उसकी सक्सेस जर्नी में आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और लबासना तक का अपना सफर तय कर सकते हैं। तो यहाँ पे जाने के लिए, इसको इसमें एनरोल करने के लिए जाहिर सी बात है इस बार एक कॉम्प्रिहेंसिव वे में इसको हम कॉम्बो पैकेज की तरह लाए हुए हैं, जहाँ पे लाइव क्लासेस तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन उससे भी ज़रूरी जो मस्त चीज़ होती है वो क्या है, टेस्ट सीरीज, वो भी इंक्लूडेड है। और ये दोनों चीज़ आपको मिलने वाली है एट 15999 में, but only if you use the code U S live. यानी कि यहाँ पे पढ़ने कौन वाला है, हमने बार बार कहा हुआ है कि पढ़ने वाले हो आप, पढ़ाने वाला हूँ मैं, आप और हमको मिला के बनता है हम, यानी अस। तो कोड भी यहाँ पे लगेगा जो वो है us live. Use this code to get maximum discount and enroll in the course. See you on twenty first of April from 1 PM onwards. और हम अभी के लिए 1 पीएम ऑनवर्ड्स को साइड करते हैं, चलते हैं Ember & Ember यानी कि द बाइबल ऑफ Anthropology के ऊपर। <clears throat> तो ये Anthropology का जो वाई Anthropology का हमारा Chapter 1 है, किसके अंदर में, Ember & Ember के, वहां पे हमने तीन टॉपिक्स को कल के लेक्चर में कवर कर लिया। अगर आपने नहीं देखा है तो इट इज़ एडवाइजेबल कि पहले आप जाइए उसको देख लीजिए, उसके बाद यहाँ पे आइए। सीक्वेंस क्रोनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जहाँ पे भी ये लय जो होती है, आर्ट एंड कल्चर में आपने पढ़ा होगा ना, लय जहाँ पे डिस्टर्ब होती है वहाँ पे इश्यूज आ सकते हैं, प्रॉब्लम आ सकती है। तो सजेस्टेड है कि आप पहले वो वाला पार्ट पढ़ लो, एंथ्रो है क्या, किस तरीके से उसका नेचर है, scope क्या है, वो सारी चीज़ देख लो, फिर आओ इस चौथे पॉइंट पे under Chapter 1 that we are going to pursue in the this Part 2 of the video, <clears throat> Part 2 of Chapter 1। Okay, तो Anthropology आप देखते हो, चौथा पन्ना है मेरे ख्याल से Ember & Ember में। यहाँ पे हम एज ए सब्जेक्ट नहीं बता रहे, स्पेसिफिकली हमारी जो कवरेज है वो Ember & Ember के अराउंड है। मतलब Ember & Ember में जो लिखा है, जो बताया गया है, जो टेक्स्ट यूज है, जो लैंग्वेज यूज है, जो लेक्सिकन यूज है, जो एग्जाम्पल केस स्टडीज दी हुई है, हम डायरेक्टली वही यूज करने वाले हैं। अपना अलग से हम इसमें कोई दिमाग नहीं लगाने वाले हैं, कोई अलग से चीज़ें इसमें नहीं यूज़ करने वाले हैं। तो आप इस पे आते हो, आपको सबसे पहले देखने को मिलता है हेडिंग आफ्टर scope और बाकी चीज़ हमने कल डिस्कस की उसके बाद वो क्या है, एंथ्रोपोलॉजिकल क्यूरियोसिटी। एंथ्रोपोलॉजिकल क्यूरियोसिटी के अंदर में बता रहा होता है, मतलब एक तरीके से आप कहो तो Ember & Ember जी जो है, हमने कल बात की थी, Carol Ember and Melvin Ember, husband wife हैं दोनों, वो हमसे ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि इसमें डिफरेंस क्या आपको देखना मिलता है ऑन दी साइड जहां पे आप बात कर रहे हो नेचर ऑफ study की, उस नेचर ऑफ study में क्या डिफरेंस है जब आप Anthropology को लेके चलते हो और किसी और डिसिप्लिन की बात कर रहे होते हो। तो यहाँ पे जो आपके काम का पोर्शन है उसको स्पेसिफिकली हमने यहाँ पे कट आउट किया हुआ है और उसमें भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे मार्क्ड वे में दिख रही हैं। बोर्ड पे I think if it is too zoomed यहाँ पे आपको शायद ना दिखे या फिर उतनी क्लैरिटी के साथ ना दिखे। अगर दिख रहा हो तो वेल एंड गुड, पर अगर नहीं भी दिख रहा हो तो आपको पता है कि ये सारी पीडीएफ्स और पीपीटीज जो है वो कहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। हमारा टेलीग्राम जो ग्रुप है Anthropology डिकोडेड, Anthropology डिकोडेड, यहाँ पे आप जाइए और सारे के सारे लेक्चर्स के लाइव लेक्चर से रिलेटेड जो भी चीज़ आपको देखने को मिल रही होती है और यहाँ पे भी जो कई सारे डिस्कशन होते हैं, पीडीएफ्स, पीपीटीज, मटेरियल्स यूज होते हैं, वो आपको डायरेक्टली बिना टाइम वेस्ट किए हुए जिस दिन ये पूरा होता है, जिस दिन अपलोड होता है, उसी दिन सेम डे आपको वहाँ पे हमारे टेलीग्राम के ग्रुप में अपलोड होता देखने को मिल जाता है। और इसके साथ साथ कई सारे क्विजेस भी हम करते हैं, ना सिर्फ Anthropology के पर बाकी चीज़ों से रिलेटेड भी, है ना। जीएस का पोर्शन, करंट अफेयर्स या फिर Anthropology से रिलेटेड डायनामिक पोर्शन की जो न्यूज़ है उसको भी हम कॉम्प्रिहेंसिव वे में वहाँ पे कवर कर रहे होते हैं। Coming back to the topic कि यहाँ पे Ember & Ember साहब बता रहे हैं कि डिफरेंसेस कैसे हैं। डिफरेंसेस आप देख रहे हो कि हमने हाईलाइट किया हुआ है कि Anthropology डिस्टिंक्टिव, बात करते हो आप डिस्टिंक्टिवनेस जो है, है ना, lies principle in the kind of curiosity जिसको ये एड्रेस करता है, एक जो जिज्ञासा है जिसके अराउंड ये डिसिप्लिन वर्क कर रहा है, वही इसकी एक तरीके से आप कह लो डिस्टिंक्टिव फीचर को मार्क कर रहा होता है। वो किस तरीके से कर रहा होता है कि Anthropology में आप टिपिकल कैरेक्टर जो है ह्यूमन पॉपुलेशन की उस पर फोकस अपना कर रहे हो, यानी कि आपका जो फोकल पॉइंट है, जो लेंस है, जिस चीज को आप जूम आउट करके देख रहे हो, वो क्या है आपका typical characteristic of the human population. किसी एक ग्रुप में आप देख रहे हो, किसी एक बिंदु पे, एक किसी एक चीज को बहुत ही ज्यादा डेप्थ में जाकर के आप पढ़ना चाह रहे हो, उसको आउट एंड आउट वे में एक ऊपर से स्ट्रक्चरल फॉर्म में आप सिर्फ उसको पढ़ नहीं रहे हो, जो कि कहाँ होता है दूसरे डिसिप्लिन्स में, जो कि ये क्लेम करते हैं कि हम भी ह्यूमन के बारे में पढ़ रहे हैं, ह्यूमन पॉपुलेशन, ह्यूमन सोसाइटीज के बारे में पढ़ना और जानना चाह रहे हैं। यहाँ पे आप देखते हो कि जो आ, दूसरे डिसिप्लिन्स है उसके बारे में Ember & Ember क्या कहते हैं कि दूसरे डिसिप्लिन्स में इंडिविजुअल वेरिएशन, और वो भी खासकर वेरिएशन जो कि एक स्मॉल ग्रुप में पाया जाता है, उस पर फोकस हो रहा है, जो कि Anthropology नहीं कर रहा होता है। वेरिएशन तो आपको जो बचपन में देखते हो आप यूजुअली एक टेबल बना के एक साइड पे कुछ लिख दिया, दूसरे साइड पे कुछ लिख दिया, उसको डिस्टिंग्विश करो, हाँ इसमें ये होता है, इसमें ये होता है, इसमें ये चीज़ एब्सेंट है, उसमें वो चीज़ प्रेजेंट है। तो अपोजिट वे में आई थिंक देयर हाँ, अब आई थिंक माइक के साथ इशू नहीं इशू नहीं होगा आपका, आवाज़ आ रही होगी, है ना। तो वो चीज़ आपको वहाँ पे देखने को मिल जाती है, ठीक है, जो कि दूसरे डिसिप्लिन्स में नहीं है। वहाँ पे वेरिएशंस की बात कर रहे हैं ऊपर ऊपर तरीके से, मोटे मोटे तरीके से, पर Anthropology आपको बता रहा होता है कि अगर आप किसी पॉपुलेशन को देख रहे हो तो उसको माइक्रो लेवल पे जाकर बहुत ही डेप्थ में, जूम्ड हमने बात किया, टर्म यूज किया, जूम्ड इन वे में वो चीज़ों को पढ़ रहा होता है कि अगर किसी की स्किन का कलर आप कह लो स्किन टोन जो है वो लाइटर है, तो आप डिफरेंशिएट नहीं करोगे, बाकी डिसिप्लिन जो है वो डिफरेंशिएट कर देंगे, हो सकता है एथनिक वे में, रेशियल वे में, या फिर किसी और तरीके से वो कहते हैं हाँ इस कॉन्टिनेंट में ये टोन पाया जा रहा है, स्किन टोन है, लाइटर है, डार्कर है, जो भी शेड है वहाँ पे, और इस बेसिस पे लाइट स्किन टोन के बेसिस पे वो पॉपुलेशन को डिफ्रेंशिएट कर देंगे। पर आपको ये सेम चीज़ कहाँ पे नहीं देखने को मिल रही है जब आप जाते हो Anthropology में, वो उस डिफ्रेंशिएशन के पीछे छुपे हुए कारण को ढूंढने का प्रयास कर रहा है एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट जब इस तरीके के चीज़ों को देख या समझ रहा होता है। नेक्स्ट आप बात करो तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि अगर कोई भी प्रैक्टिस है, खासकर पिक्यूलियर किसी सोसाइटी में पॉलीगैमी की, पॉलीगैमी क्या होता है मोस्टली आप लोग को पता होगा, खासकर अगर आपने हमारे सारे लेक्चर्स को देखा है, फॉलो किया है, नहीं भी देखा है तो पॉलीगैमी, पॉली यानी बहुत, एक से ज्यादा, गैमी मतलब मैरिज, एक तरीके से टर्म यूज होता है, मैरिज के लिए टर्म यूज होता है। तो मल्टीपल लोगों के बीच में या फिर एक इंडिविजुअल की मल्टीपल लोगों के साथ मैरिज हो रही होती है, हो सकता है एक मेल मेंबर जो है, है ना, उसकी बहुत सारी फीमेल्स के साथ हो रही हो, या फिर किसी एक फीमेल की मल्टीपल मेल से हो रही हो, तो इन सबको आप क्या कह रहे होते हो, पॉलीगैमी कह के एड्रेस कर रहे होते हो।
अब पॉलीगैमी में जब दूसरे ह्यूमैनिटीज़ के जो डिसिप्लिन है वो पढ़ेंगे पॉलीगैमी के फीचर को, पॉलीगैमी के पूरे के पूरे नेचर को, तो ये कहेंगे कि हाँ इन सोसाइटीज़ के बीच में पॉलीगैमी है, उन सोसाइटी के बीच में पॉलीगैमी नहीं है। पर हम उस चीज़ के डेप्थ में जाएंगे कि उसकी वजह क्या है, पॉलीगैमी आपको वहाँ देखने को क्यों मिल रही है, पॉलीगैमी का इवोल्यूशन क्या हुआ है, उससे पहले मैरिज का क्या रूल रहा होगा, मैरिज किस तरीके से होती रही होगी, क्या पॉलीगैमी ही फर्स्ट स्टेज है, जो कि आप देखते हो कि मॉर्गन का वर्क है, मर्डॉक का वर्क है, वो बता रहे होते हैं इन सारी चीज़ों को कि नहीं पॉलीगैमी पहला स्टेज नहीं है, पॉलीगैमी से बहुत पहले जो सबसे पहला प्रिमिटिव स्टेज है वो क्या है, सेक्सुअल प्रोमिस्क्विटी की है, यानी कि कोई रूल्स नहीं होते थे regarding who is going to marry whom, randomly mating हो रही है, रैंडमली मैरिजेस हो रही है। तो एंथ्रोपोलॉजिस्ट जब इस चीज़ को पढ़ेगा तो वो पॉलीगैमी का रीज़न जानना चाहेगा, उसका नेचर जानना चाहेगा, उसका एक कल्चरल इवोल्यूशन जानना चाहेगा कि वो इस स्टेज पे पहुंची है तो कहाँ से पहुंची और इसके बाद जाएगी तो कहाँ पे जाएगी, कहाँ भी जाएगी वो भी आपको पता है कि फाइनल जो सबसे एडवांस स्टेज है वो क्या है, मोनोगैमी है, यानी single male single female single female single male के बीच का मैरिज सिस्टम जो होता है। तो इस, इस तरीके से वो चीज़ों को एनालिटिकली देखना चाह रहा है, इसीलिए UPSC के लिए बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट होता है, क्योंकि UPSC में खासकर अगर बात करते हो मेंस की, जीएस के पेपर्स को आप लिखने बैठते हो तो बहुत ही एनालिटिकली वो आपसे चीज़ पूछ रहे होते हैं। सारे फैक्ट्स वगैरह तो वो आपसे प्रीलिम्स के स्टेज पे स्क्रीनिंग करके उसको उसने आपको निकाल दिया, ठीक है, कि किसको ज़्यादा फैक्ट्स पता है, कि कौन ज़्यादा इस चीज़ को टेक्निकली फैक्चुअल वे में सोच सकता है। और जो आपकी एनालिटिकल और इवेल्युएटिव पावर जो है, कैपेबिलिटी, कैपेबिलिटी जो है, उसको जो जज करनी होगी वो आपसे जीएस के पेपर्स में, मेंस में वो सारी चीज़ों को कर रहा होगा, देख रहा होगा। तो इसीलिए Anthropology का जो नेचर है that is very much inclined towards the nature of UPSC, इसीलिए आपको ये एज अ फेवरेट सब्जेक्ट खासकर पिछले एक दशक में देखने को मिला है। नेक्स्ट अगर आप बात करते हो तो एंथ्रोपोलॉजिस्ट यहाँ पे जानना चाहते हैं कि अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक वो कौन से हैं जिसको दूसरे लोग टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर इकोनॉमिस्ट कोई इकोनॉमी में इकोनॉमिक सिस्टम को पढ़ना चाह रहा है तो वो मॉनेटरी सिस्टम जो है, है ना, या फिर जो मॉडर्न सिस्टम रह चुके हैं रिटर्न हिस्ट्री के अंदर में, चाहे वो बार्टर ट्रेड से लेकर के आप बात करते हो और, अ, किसी प्रेशियस सेमी प्रेशियस मेटल के थ्रू एक्सचेंज का काम करते हो, लैंड टेन्योर्स की बात करते हो, इन सारी चीज़ों को पढ़ते हो, या फिर करेंसी के ऊपर आप सीधे आ जाते हो जो मॉडर्न वे में चल रहा है, मॉडर्न, अ, मॉनेटरी सिस्टम के अंदर में चल रहा है। तो इस पूरे नेचर को, ये जो टाइम फ्रेम है, एक छोटा सा टाइम फ्रेम है, उसको वो टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि हाँ यही जो सत्य है, हमको इसी को पढ़ना है और इसी के अराउंड हमारी सारी की सारी जो, अ, अंडरस्टैंडिंग है, इकोनॉमिक अंडरस्टैंडिंग है, वो रिवॉल्व आउट करेगी। पर Anthropology ऐसा नहीं देख रहा होता है, उसका टाइम फ्रेम जो है वो स्पेस में भी बहुत बड़ा है यानी एरिया वाइज, और टेम्पोरली भी बहुत बड़ा है यानी कि टाइम वाइज।
वो इवन प्री हिस्टोरिक सोसाइटीज तक जाके देखता है कि उनके बीच में किस तरीके का नेचर ऑफ ट्रेड या इकोनॉमिक प्रैक्टिसेस पाई जा रही हैं, और पाई जा रही हैं तो क्यों पाई जा रही हैं, उसी तरह की प्रैक्टिसेस कुछ और क्यों नहीं पाई जा रही है। और फिर उसको भी वो डिफर आउट कर रहा होता है किसी दूसरे कॉन्टिनेंट में या किसी एडजेसेंट कल्चर में अगर कोई तीसरी आपको वहां पे इकोनॉमिक प्रैक्टिस मिल रही होगी। तो आप देख रहे हो कि कितने ज़्यादा एंगल्स और लेयरिंग पे विचार कर रहा होता है कि एंथ्रोपोलॉजिस्ट अगर एक सिंपल सी चीज़ को पढ़ रहा होता है। तो ये यूनिकनेस आ जाती है जिस चीज़ को लोग टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि हाँ ये तो हो ही जाएगा। कई बार अक्सर जैसा होता है एसए के पेपर को कई सारे एस्पिरेंट्स जो है या फिर लैंग्वेज का जो है सी सेट, आप कुछ एस्पिरेंट्स जो होते हैं खासकर जो साइंस बैकग्राउंड से मैथमेटिक्स वाले हैं, इस, इस डोमेन से हैं, वो ग्रांटेड लेते हैं और किसी भी चीज़ को फॉर ग्रांटेड लेने की वहीं आपको वीड आउट करती है, स्क्रीन आउट कर देती है कई बार, जिस चीज़ को आप बहुत ही कॉन्फिडेंटली, ओवर कॉन्फिडेंटली एक तरीके से ग्रांटेड ले लेते हो। तो बाकी डिसिप्लिन जिस चीज़ को ग्रांटेड ले रही होती है, Anthropology उसको ग्रांटेड ना लेकर के उसके पीछे की भी रीजनिंग को समझने की कोशिश कर रही है, फंक्शंस, स्ट्रक्चर, उन सारी चीज़ों को देख रही होती है, समझ रही होती है। ये वहां पे डिफरेंसेस आ जाते हैं। पॉलिटी में भी वो पॉलिटी का नेचर जानना चाह रही है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ लिया, कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर पढ़ लिए, थॉट्स पढ़ लिए, थ्योरीज पढ़ लिए कि ये चीज़ हो रही है, इसका फायदा क्या है, फीचर्स पढ़ लिए, पर लीडर्स को अगर आप बात करते हो तो कौन इंसान है जो लीडर बनता है और वो कौन से जनरल फैक्टर्स हैं जो एक इंसान को लीडर बना सकते हैं। क्या उसके बीच में एक यूनिवर्सलिटी, यूनिवर्सलिटी होती हो, यानी कि कोई एक सर्टेन फीचर किसी इंडिविजुअल में पाए जा रहे हैं तो वो इंडिया में भी लीडर बनता हुआ आपको देखने को मिल रहा है और दूसरे जगह पे भी अगर किसी इंसान में वो फीचर है तो वहां पे भी वो देखने को मिल रहा है। तो वो कॉमन फीचर्स या कॉमन ट्रेडमार्क्स को ढूंढता है लोगों के बीच में, लीडर्स के बीच में, कि इनके एग्जिस्टेंस की वजह से कोई एक इंसान लीडर बन के उभर रहा है। तो वो ग्रांटेड में किसी चीज़ को नहीं ले रहा है कि हाँ यहाँ पे हमने सोच लिया कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम है या फिर एक डेमोक्रेटिक है या फिर मोनार्की का सिस्टम चल रहा है या थियोक्रेसी है, कोई भी एक सिस्टम जिसको आप ग्रांटेड लेके चल रहे होते हो कि वहाँ पे ऐसा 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 हमारे पास सेट एग्जाम्पल्स हैं, उसी के फ्रेमवर्क में आप चीज़ों को सोच रहे हो, समझ रहे हो। पर Anthropology उस सेट फ्रेमवर्क से बाहर निकलती है और समझने की कोशिश करती है साइकोलॉजिकल लेवल पे कि वो क्या फीचर्स है जिसकी वजह से कोई लीडर बनता है, ठीक है। सोसाइटी में वो कौन से पैरेलल्स हैं जिसको ड्रॉ करके कोई इस तरीके की लेजिटिमेसी, लीडर्स की एक बहुत खासियत होती है कि जाहिर सी बात है वो लेजिटिमेसी को ड्रॉ कर रहा होता है, अगर उसके पास लेजिटिमेसी नहीं है तो वो रूल नहीं कर सकता है, है ना। लोगों का एक कंसेंसस ही होता है, वोट जो है वो एक तरीके की लेजिटिमेसी है। अगर आप देख रहे होते हो किसी को मॉडर्न इलेक्शन सिस्टम के अंदर में कोई वोटिंग कर रहा है, सामने वाले को वोट दे रहा है और दूसरा इंसान जो है वो लीडर बन रहा है, तो उसके पास एक लोगों का समर्थन है, लेजिटिमेसी उसको मिलती है। तो वही चीज़ है Anthropology, उस लेजिटिमेसी के स्ट्रक्चर को और आउटलुक को भी समझने और पढ़ने की वहाँ पे चेष्टा करता है। Ember & Ember साहब ने भी और मैडम ने भी यहाँ पे वो सारी चीज़ों को आपको बताया होगा कि want to know why certain people tend to become leaders, कि कोई जो बनता है वो क्यों बनता है। पॉलिटी का और जो आप बात करो तो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर वो तो इसके बाद आता है, कि कौन बना, उसने क्या किया, क्या फीचर्स रहे, उसके पीछे की थ्योरीज की इस इस तरह के मूल्य होते हैं, ठीक है। मार्क्स ने क्या कहा, इन्होंने क्या कहा, उन्होंने क्या, स्टालिन ने क्या किया, उन सारी चीज़ों को पढ़ना समझने की आप कोशिश कर रहे होते हो। पर यहाँ पे वो जो हम थ्योरीज को पढ़ते हैं Anthropology के अंदर में, उसके बेसिस पे वो इस रीजन को जानना चाह रहा है कि जो लीडर बना आखिर में वो क्यों बना। तो ये एक डिस्टिंक्टिव फीचर है जो बता रहे हैं Ember & Ember यहाँ पे। और जो इसके साथ वो ऐड कर रहे हैं कि ऐसा वो क्यों करता है, he wants to do is to better understand the political process in a larger social group. वो जब इस चीज को पढ़ रहा है, है ना, कि कौन लीडर बना, तो वो इंडिविजुअल्स को नहीं छोड़ रहा है। आप सोच रहे हो कि अगर वो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को, फंक्शन को, नेचर को साइकोलॉजिकली समझ रहा है, पढ़ रहा है, तो वो लोगों पे फोकस नहीं कर रहा है। जैसे इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में लो तो इंडिया के वो समझने की कोशिश करेगा कि इंडिया में किस तरीके का इंसान लीडर बन सकता है, उसके अंदर क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, है ना। पर आपको लगेगा कि वो छोड़ देगा कि इंदिरा गांधी ने क्या किया, इंदिरा गांधी कौन थी, राजीव गांधी कौन थे, कैसे थे, अटल बिहारी वाजपेयी कौन थे, कैसे थे, उन्होंने क्या किया। ऐसा नहीं है, वो इंडिविजुअली भी लोगों को पढ़ता है, पर उसके साथ साथ मेजर फोकस उसका उन चीज़ों पर रह रहा है जिसको बाकी लोग टेकन फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं। तो बाकी लोग जो पढ़ रहे हैं उसको तो हम जाहिर सी बात है पढ़ने वाले हैं एज एंथ्रोपोलॉजिस्ट, पर जिसको दूसरी दुनिया सारे के सारे लोग टेकन फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं, हम उसको भी यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। और ये Anthropology की क्यूरियोसिटी का एक एक्सटेंशन है जो कि Ember & Ember बता रहे हैं कि इसी वजह से Anthropology जो है वो दूसरे डिसिप्लिन से काफी अलग है, है ना। <clears throat> अब यहाँ पे जो हेडिंग पड़ी थी आपने देखा होगा, आ, कल हमने सिलेबस डिस्कस किया था, तो उसमें जो फील्ड्स आते हैं अलग अलग, ठीक है, जो Anthropology के डिविजन्स आपको सब डिसिप्लिन्स इसके अंदर में देखने को मिलते हैं, या फिर आ, कह लो ब्रांचेस कौन सी है, ब्रांचेस ऑफ स्टडी कौन सी है Anthropology के अंदर में, तो वो इस डायग्राम के साथ, ये हमने नहीं यूज़ किया है, हम अपना करने भी नहीं वाले हैं। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे लेक्चर्स डिलीवर नहीं कर रहे हैं पर्टिकुलरली ऑन एनी टॉपिक, हम वो बातें कर रहे हैं जो Ember & Ember ने की हुई है अपनी किताब में। तो यहाँ पे वो डायग्राम आपको पेज पे जाओगे, यहाँ पे पेज नंबर नहीं है, पर फिगर 1.1 में ये चीज़ मेंशन्ड है। कलर यहाँ पे हमने थोड़ा वो किया है ताकि आपको दिखने में शायद थोड़ी आसानी हो। तो उन्होंने डिवाइड किया हुआ है Anthropology के डोमेन को अलग अलग ब्रांचेस के अंदर में। पहला ब्रांच जो है वहां पे आपको एथनोलॉजी देखने को मिलता है, है ना। एथनोलॉजी को हालांकि आप बेटर सूटेड टर्म है जिससे आप फेमिलियर हो गए, वो है <clears throat> cultural Anthropology. कई जगहों पे आजकल इसको क्या बोला जाता है, सोशल Anthropology कहकर भी इसको बुलाया जा रहा होता है, ठीक है। बात वही होती है, अगर आपसे एथनोलॉजी कहे तो उसके लिए मॉडर्न सूटेड टर्म है cultural Anthropology, और अगर कोई सोशल Anthropology कह रहा होता है तो भी वो सही है। बात कई जगहों पे आजकल इंडिया में खासकर आप देखते हो तो हम टर्म यूज करते हैं सोशियो cultural Anthropology, दोनों को जोड़ देते हैं।
ब्रिटिशर्स और यूरोपियंस, सॉरी ब्रिटिशर्स और अमेरिकन्स के बीच में अगर आप बात करते हो तो लेक्सिकन में, डिक्शनरी में, टर्मिनोलॉजीज में कई बार फ़र्क देखने को मिलता है और उस चीज़ को बनाए रखना भी चाहते हैं। तो एक धड़ा जो है वो हमेशा इसके लिए एक टर्म यूज़ कर रहा है सोशल Anthropology का, दूसरा धड़ा जो है cultural Anthropology का। चीज़ें मोर और लेस जो है वो क्लैश कर रही होती है, ओवरलैप कर रही होती है जिसको ये पढ़ रहे होते हैं। ऐसा नहीं है कि कुछ यूनिक नहीं है, बहुत सारी यूनिक भी है, पर मोर और लेस सिमिलर इन नेचर है दोनों ब्रांचेस है, और इसको जब आप मिला देते हो तो एक बहुत ही बड़ा डोमेन बन जाता है जो कि एक कॉम्प्रहेंसिव हमें एज देता है सोसाइटी की स्टडी के ऊपर, कल्चर की स्टडी के ऊपर, और हम उसको क्या बोलते हैं, सोशियो cultural Anthropology. ठीक है, तो पहली ब्रांच तो ये हो गई। इसके अंदर में आप क्या पढ़ रहे हो, इसके अंदर में आप सोसाइटी में स्टेटस होता है अलग अलग लोग का, है ना, किसी का हाइयर है, किसी का लोअर है। अगर आप इंडिया की बात करते हो तो इंडिया में कास्ट के बेसिस पे स्टेटस एक आपको देखने को मिल जाता है, ऑल्दो आज क्लास के बेसिस पे भी है, क्योंकि इंडिया धीरे धीरे कैपिटलिस्ट इन नेचर होता जा रहा है, मटीरियलिस्टिक इन नेचर होते जा रही है सोसाइटी हमारी जो है, इंडिविजुअल्स हमारे जो हैं, है ना, सबको ज़्यादा पैसे चाहिए, बड़े बड़े सैलरी फिगर चाहिए, क्या कहते हैं उसको, सिक्स डिजिट की सैलरी ना, सिक्स फिगर बोला था आई थिंक, तो वो सारी चीज़ चाहिए, बुगाटी वेरॉन चाहिए होगी, बी एम डब्ल्यू चाहिए होगी, कई सारी चीज़ चाहिए होती है। तो हमारे यहाँ भी वो सारी चीज़ आपको देखने को मिल रही होती है। पर अगर हम बात कर रहे होते हैं कि आप किस तरीके से इसको देखना चाहोगे तो वो डिफर कर रहा होता है हर जगह पे, है ना। तो हमने बात की कि सोशियो cultural Anthropology में आप स्टेटस को जब पढ़ रहे होते हो तो क्लास के बेसिस पे भी आप कह सकते हो और कास्ट के बेसिस पे भी, दोनों क्या है, फॉर्म ऑफ सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है। समाज को वर्गीकृत करने का यानी वर्गीकरण करने का, सेगमेंट्स में, कंपार्टमेंट्स में बांटने का एक तरीका है। किसी सोसाइटी में कुछ होता है, किसी सोसाइटी में कुछ होता है। इंडियन सोसाइटी में एक यूनिक फीचर कह लो कि मोस्टली बहुत तरीके के आपको सर्टिफिकेशन के मॉडल मिल जाते हैं, रीजनल बेसिस पे, नेशनल बेसिस पे और ट्रेडिशनल बेसिस पे। तो हमारे यहाँ कास्ट भी है और मॉडर्न आउटलुक में अगर आप बात करते हो तो क्लास का भी सिस्टम है। कास्ट जो है वो कैसे स्टेटस बांट रहा है, ब्राह्मण का स्टेटस होगा सबसे हाई होगा, शूद्रास का या फिर जो अनटचेबल्स है वो सबसे नीचे उस लैडर में, तो उनका स्टेटस सबसे कम आपको देखने को मिलेगा। बाय प्रोफेशन भी ये चीज़ें होती हैं कि भाई डॉक्टर जो हो या कुछ प्रोफेशन को आप कहते हो कि नोबेल प्रोफेशन कहा जाता है, ठीक है, कुछ प्रोफेशन है आपके जिसको आप कहते हो व्हाइट कॉलर जॉब से ये, तो इन सारी चीज़ों के बेसिस पे भी आपको स्टेटस डिफरेंशिएशन देखने को मिल रहा होता है। तो सोशियो cultural Anthropology स्टेटस को पढ़ रहा है, फिर वो नॉर्म्स को पढ़ेगा। अब नॉर्म्स क्या है, एक्सपेक्टेड बिहेवियर। आप किसी रोल में हो, कहीं पे खड़े हो, ठीक है, आपसे क्या चीज़ अपेक्षित है कि आप क्या बोलोगे, क्या करोगे, किस तरीके से बिहेव करोगे और आपका रोल क्या होगा इन जनरल, वो चीज़ है। आप आप कह सकते हो उसको बेस्ट सूटेड टर्म जो उसके लिए है नॉर्म्स। तो नॉर्म्स की भी स्टडी कर रहा होता है जो Anthropology में सोशल Anthropology का पार्ट है, सोशियो cultural Anthropology का पार्ट है।
साथ ही में अलग अलग इंस्टीट्यूशंस हैं सोसाइटी में, है ना। मैरिज एज एन इंस्टीट्यूशन आपको देखने को मिलता है, किनशिप है, पॉलिटी है, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन आपको देखने को मिलते हैं। रिलीजन एक बड़ा सा डोमेन आपको देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ को, मैजिक है, विचक्राफ्ट है, ट्रेडिशनल हीलिंग है, मेडिसिन सिस्टम है ट्रेडिशनल, ये सब आपको सोशल cultural anthropology के अंदर में आते हुए देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गई एथनोलॉजी की पूरी की पूरी फील्ड या फिर field of study, area of specialisation. Ethnology basically comparative way में चीज़ों को देखता और समझता है, है ना। जैसे आप कंपैरेटिव रिलीजन की बात करते हो तो कोई लोग कंपैरेटिव रिलीजन को पढ़ना चाह रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, कुरान को पढ़ेंगे, बाइबल को पढ़ेंगे, हिंदुइज्म के जो टेक्स्ट हैं उसको पढ़ेंगे, वो कहेंगे हम कंपैरेटिव स्टडी कर रहे हैं अलग अलग रिलीजियस टेक्स्ट के बीच में। तो ethnology is more और लेस सेम, बस यहाँ पे क्या हो रहा है, कल्चरल स्टडी हो रही है। वो रिलीजन को भी पढ़ सकते हैं क्योंकि religion is also part of culture, religion also part of society. पर इन जनरल अगर आप ब्रॉडर फ्रेमवर्क में बात करोगे तो डिफरेंट कल्चर्स को कंपैरेटिव वे में पढ़ रहे हो, तो it is a comparative study of various culture. इसी के अंदर आपको एक, अगर आप डीप में जाते हो तो एथनोलॉजी भी कई तरह की आपको देखने को मिल जाती है। एक आपको देखने को मिलती है हिस्टोरिकल एथनोलॉजी, या आप कहते हो एथनो हिस्टोग्राफी जिसको आप कह सकते हो। वहां पे हिस्टोरिकल टेक्स्ट को कंपैरेटिव वे में पढ़ा और समझा जाता है और उसके बेसिस पे कल्चरल स्टडी की जाती है, है ना। दूसरा अगर आप हम एक और टर्म इसके साथ एसोसिएटेड है, इससे थोड़ा डिफरेंट है, जो कि एथनोग्राफी। एथनोग्राफी में आप बहुत अंदर जाके पर्टिकुलर सब्जेक्ट को, किसी पर्टिकुलर सेगमेंट को पढ़ रहे होते हो जो कल्चर का एक पार्ट होता है। जैसे कोई बहुत बड़ा ग्रुप है, हिंदूज को एज अ ग्रुप ले लो, है ना, या फिर और नीचे चले आप किसी ट्राइब को ले लो, गोंड्स की ट्राइब है, संथल्स की ट्राइब है, होस की ट्राइब है, टोडास की ट्राइब है, अलग अलग ट्राइब्स हैं पूरी दुनिया भर में। एस्किमोस का एग्जाम्पल आप ले सकते हो, वो एक बड़ा सा ग्रुप है। अगर आप उनके पूरे कल्चर को, एस्किमोस के कल्चर को उठा के कंपेयर करते हो किससे, नुअर्स इन दी अफ्रीका, तो वो एथनोलॉजिकल स्टडी हो गई कि आप कल्चर्स में वो कर रहे हो, या फिर उसको आप बेस्ट सूटेड कह सकते हो क्रॉस कल्चरल स्टडी कर रहे हो, दो कल्चरों के बीच में एक तरीके से आपकी स्टडी हो रही है, डिफरेंसेस पढ़ोगे, सिमिलैरिटीज पढ़ोगे, ओवरलैपिंग पढ़ोगे। पर अगर आप उसमें भी डीप जाके उनके सारे के सारे फीचर्स को, एक्टिविटीज़ को, प्रैक्टिसेस को रिकॉर्ड करने बैठ जाओ तो उसको आप क्या कहोगे, उसको आप कहोगे एथनोग्राफी, है ना। तो एथनोग्राफी इन जनरल यहाँ पे बुक में आपके बताई गई है, हमारे हमने उसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे ऐड नहीं किया, उसका एक तरीके से टेक्स्ट यहाँ पे यूज़ नहीं किया, पर बुक खोलोगे आप Ember & Ember की पीडीएफ इजीली अवेलेबल है, वहाँ पे आप जाओगे तो आपको देखने को मिल जाता है कि एथनोग्राफी के बारे में बात कही गई। तो ethnography is simply nothing but the recording of culture. आप रिकॉर्ड रिकॉर्डिंग ये नहीं जरूरी है कि आप डीएसएलआर लेके वहाँ पे बैठ गए, जैसे कौन थ्री इडियट्स में आई थिंक फरहान थे ना, फरहान नाइट्राइड या जो भी नाम था, आई डोंट रिमेंबर, तो वो जैसे उनको शौक होता है तो उस तरीके से ऑफकोर्स वो रिकॉर्डिंग की बात नहीं हो रही है, कल्चरल रिकॉर्डिंग की बात हो रही है। Although modern tools and technique में कैमराज का भी इस्तेमाल करके कल्चर को रिकॉर्ड किया जाता है, है ना।
पहले के ज़माने में क्या होता था, वो लोग पेन पेपर का यूज़ करके बैठ जाते थे और देखते थे अगर कोई बेबीज़ को वॉश कर रहा है, नहला रहा है बच्चों को, ठीक है, या फिर पूजा कर रहा है, या फिर आप कह लो कि मैरिज हो रही है, तो ये सब क्या है, कल्चरल एक्टिविटीज़ है, एलिमेंट्स हैं, है ना, अलग अलग। तो इन सबको वो एक तरीके से रिकॉर्ड कर रहा है। हो सकता है किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर वो बहुत बड़ी सी चीज़ एथनोग्राफी लिख दे, है ना, वो मोनोग्राफ हो जाएगा। फिर आपको सिंगल चीज़ के ऊपर वो पूरी की पूरी बात कर रहा है, सिंगल ट्राइब की सिंगल एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट को। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई एस्किमोज के यहाँ जाके मैरिज किस प्रकार की हो रही है उसके ऊपर वर्क करे डिटेल एक्सटेंसिव और उसको पब्लिश कर दे, तो वो आपका क्या हो गया, monograph on the Eskimos marriage system के ऊपर आपको हो गए। और अगर वो चाहे तो वो डिटेल में भी एक ब्रॉडर सेंस में भी हर चीज़ पे थोड़ा थोड़ा फोकस लेकर के चले, मैरिज को भी पढ़ लिया, फैमिली किनशिप को भी पढ़ लिया, पॉलिटी को भी पढ़ लिया एस्किमोज के बीच में, और भी कई सारी चीज़ों को पढ़ा, तो वो क्या होगी एक ब्रॉडर फ्रेम में। तो हम कह रहे हैं कि पहले क्या होता था, ट्रेडिशनली पेन और पेपर का यूज़ करके पूरी की पूरी कल्चरल रिकॉर्डिंग की जाती थी कि वो लोग क्या गतिविधियाँ कर रहे हैं उसको नोट डाउन करो, क्योंकि आप उसमें नोट डाउन क्यों कर रहे हो आप, ऐसा नहीं कि हाँ ठीक है हमने देख लिया समझ गए चलो वो वो नहीं करोगे आप, एग्जैक्टली जो चीज़ आप देख रहे हो ऑब्जर्व कर रहे हो उसको नोट करोगे उस तरीके से, ताकि आपका पर्सनल प्रेजुडिस या आपका पर्सनल व्यू पॉइंट उसमें ना आने पाए। हर इंसान का व्यू पॉइंट होता है, हो सकता है आपको लगे कि अच्छा ये इस तरह की चीज़ कर रहा है, इसका मतलब ये है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम एग्जाम्पल एक यूज़ करते हैं जो अभी आगे भी सेम एग्जाम्पल हम शेयर करेंगे, गेजिंग, किसी को देखना, आंखों में आंख डाल के देखना, इसके अलग अलग मायने हैं अलग अलग सोसाइटीज़ में, अलग अलग पॉपुलेशन के बीच। कहीं पे ये एक बहुत अच्छी चीज़ मानी जाती है, आप अमेरिकन की सोसाइटी के बीच, बहुत सारी अलग सोसाइटीज़ के बीच जाते हो तो वहाँ पे आंखों में आंख देख के बात करना अच्छा माना जाता है। और अगर आप दूसरी जगह जापान पे चले गए तो वहाँ पे एल्डरली पीपल को, रिस्पेक्टेबल पीपल को अगर आप आंख में आंख डाल के देखते हो, बात कर रहे हो तो, तो अच्छा नहीं माना है, तो आपको आंखें जो है वो झुका के बातें करनी होती है। तो अगर आपने किसी को देखा किसी सोसाइटी में आके झुका के बात कर रहा है और आप जापान से हो तो आप समझोगे कि हाँ ये तो कॉमन है, ये एल्डर पीपल है, उसको रिस्पेक्ट दे रहा है इसलिए ऐसा कर रहा है। पर अगर वो अमेरिकन है तो वो उस तरीके, अगर आप अमेरिकन हो तो आप कुछ और समझोगे, ठीक है, सेम चीज़ के लिए। तो यही है कि ये डिफरेंसेस आ जाते हैं, इसलिए it's better to record it as it is. जो आप ऑब्जर्व करो उसको वहाँ पे नोट डाउन करो। धीमे धीमे तकनीक में इजाफा हुआ तो लोग simple mere recording with pen paper से इवॉल्व करके टेप रिकॉर्डर, ऑडियो रिकॉर्डर्स को यूज़ करने लगे। फिर धीमे धीमे कैमकॉर्डर्स और ये सारी चीज़ें बनी, डिजिटल फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी की टेक्निक्स आई, तो उसको भी इस्तेमाल कर रहे हैं आजकल मॉडर्न वे में। तो बहुत सारी सहूलियत अब आ चुकी है एथनोग्राफिक चीज़ों को, एथनोग्राफिक कॉन्टेक्स्ट को स्टैब्लिश करने में। <clears throat> तो एथनोलॉजी आप समझ गए होगे कि उसके अंदर में क्या क्या चीज़ें होती हैं। इन जनरल आप उसको cultural anthropology भी कहते हो। दूसरी चीज़ जो है, दूसरा पार्ट जो इसके अंदर में वो है आर्कियोलॉजी। अब यहाँ पे अगर आप देखते हो तो नेचर वाइज अगर आप देखो, है ना, तो ये सारी के सारी जो चार फील्ड्स हैं, पहली ये हो गई, आर्कियो, दूसरी हो गई आपकी एथनोलॉजी, तीसरी हो गई एंथ्रोपोलॉजिकल लिंग्विस्टिक, और चौथी हो गई यहाँ पे बायोलॉजिकल Anthropology, पांचवी हो गई यहाँ पे अप्लाइड Anthropology. ऑल्दो कई जगहों पे यहाँ पे सिर्फ इन चार को जोड़ा जाता है, पर हम यहाँ पे बात किसकी कर रहे हैं, Ember & Ember की, तो हम जो उन्होंने कहा है, जो बताया, हम अप्लाइड Anthropology को भी उसके अंदर में जोड़ते हैं, क्योंकि ये बहुत लेट पाया applied applied anthropology as a branch in anthropology. ये आप देखते हो कि around the second world war ये चीज़ प्रोमिनेंटली जुड़ने लगी Anthropology के साथ साथ, और 1960 का दशक आते आते एक स्टैब्लिश पार्ट बन गई या कि फिफ्थ ब्रांच बन गई किसकी, Anthropology की। इसीलिए आप देख रहे हो कि यहाँ पे टर्म जो यूज है, और अगर आप हमारे टेलीग्राम के ग्रुप में हो तो आज ही हमने एक क्विज भी डाला है ग्रुप के अंदर में कि वो कौन सा एंथ्रोपोलॉजिस्ट है जिसने Anthropology में, जिसको क्रेडिट किया जाता है Anthropology में फोर फील्ड अप्रोच के डेवलपमेंट के लिए। बहुत सारे लोग आई थिंक जिन्होंने गलत आंसर दिया हुआ है, आई एम नॉट श्योर, अगर मैं चेक करता हूँ कि how many of you have given the correct answer. So let's see, open the Telegram channel <clears throat> which is Anthropology Decoded, और वहां पे अगर हम देखते हैं 8% लोगों ने सही आंसर दिया है, जो कि सही आंसर क्या था, फोर फील्ड स्टडी किसने दी है, किसने डेवलप किया है, किसको क्रेडिट दिया जाता है, फ्रांस बोआस, जिसको जिनको हिस्टोरी हिस्टोरिकल पर्टिकुलरिज्म का जो स्कूल है उसके साथ एसोसिएटेड है, डिफ्यूजनिस्ट है, ये एक प्रोमिनेंट नाम जो है मॉडर्न Anthropology का फादर भी कह के इनको बुलाया जाता है, तो वो सही आंसर थे। सत्रह परसेंट लोगों ने कहा है E B Tylor was the correct answer, 58% of लोगों ने कहा है L H Morgan was the answer, वो इवोल्यूशनिज्म के साथ जुड़े हुए थे, और सत सत्रह ही परसेंट लोगों ने रॉबर्ट ब्राउन का भी, जिस जिनके बारे में अभी तक हमने पढ़ा भी नहीं है, uh, उनका नाम यहाँ पे लिया हुआ है। So this was the correct answer. जो लोग भी आप में से गलत आंसर दिए हैं उनको ऑफकोर्स हम पनिशमेंट नहीं देने वाले हैं, क्योंकि ये कोई बात नहीं, अगर आप गलत भी आंसर देते हो तो आपके दिमाग में वो आंसर छप गया, आपने जब उसको मार्क किया और सही आंसर आपके सामने आया कि ये राइट आंसर है फ्रांस बोस, और खासकर एक बल्ब बनी होती है आंसर के ऊपर में, जब आप आंसर देते हो तो इस तरह की एक बल्ब बनी होती है, उसको आप जरूर खोल के देखा करो, उसमें राइट आंसर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होती है कि वो जो राइट आंसर है वो क्यों है, क्या है, और भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन वहाँ पे प्रोवाइडेड होती है, तो वो दिमाग में आपके छप जाती है। और ये रॉन्ग आंसर देना राइट आंसर से भी ज़्यादा सही होता है। कई बार तुक्के में आप राइट आंसर दे देते हो तो आप आगे बढ़ जाते हो, उस पर नहीं देखते हो, पर रॉन्ग आंसर जब होता है तो रीइंफोर्समेंट मेथड आपके दिमाग पे साइकोलॉजिकली काम कर रहा होता है और वो आपको देखने को मजबूर करता है, समझने को मजबूर कर रहा होता है, और गलत चीज़ जो आपकी रहती है, जो आपने एक बार सेलेक्ट की हुई होती है, वो आपकी रिटेन होती है, आप उसको देर तक अपने दिमाग में लेकर के चल सकते हो। तो फोर फील्ड की हम बात कर रहे थे इसके डेवलपमेंट के लिए, ऑल्दो ये एग्जिस्ट करती थी पहले से, पर प्रोमिनेंटली इसके साथ एसोसिएटेड या इसका डेवलपमेंट किसने किया हुआ है, फ्रांस बोआ साहब ने किया हुआ है। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि टर्म है, यूज है फोर, पर यहाँ पे नाम कितने हैं, पांच। तो वही हम बात कर रहे हैं कि अप्लाइड जो है ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के आसपास Anthropology के साथ जुड़ती है और 1960 के दशक के साथ ये पांचवा पार्ट इसका बन जाती है, the fifth branch in anthropology.
<clears throat> तो इसमें से भी अगर आप बात करते हो कि आर्कियोलॉजी और एथनोलॉजी, तो उसको दो बेसिस पे आप नेचर के बेस पे डिवाइड कर सकते हो दोनों, क्योंकि कल्चर और ह्यूमन की सोसाइटीज को पढ़ रहे हैं, पर एक डिफरेंस है नेचर के फ्रंट पे कि ये डिस्टेंट पास्ट में ह्यूमन के सोसाइटी, ह्यूमन के कल्चर को पढ़ रहे होते हैं, और ये रीसेंट पास्ट या फिर आप कह लो जिसको ये टर्म जो है रीसेंट पास्ट क्या, यानी कि प्रेजेंट कंटेम्प्रेरी सोसाइटी में चीज़ों को पढ़ रहे होते हैं, यानी कि आज में, आज के समय में जो लोग मौजूद हैं, मौजूद हैं उनके सभ्यता को, है ना, उनकी पॉपुलेशन को, उनके बीच वेरिएशन को, अलग अलग चीज़ों को पढ़ने की जो चीज़ है उसको आप एथनोलॉजी या cultural anthropology के अंदर पढ़ रहे हो, और जो लोग अब जीवित नहीं है या फिर पहले थे उनके बारे में जब आप पढ़ रहे हो, उनका कल्चर पढ़ रहे हो, उनकी फीचर्स पढ़ रहे हो, उनकी सोसाइटी को पढ़ रहे हो, तो वो आपकी आर्कियोलॉजी के अंदर में आ जाती है। तो ये सारे डिफरेंसेस आपको देखने को मिल रहे होते हैं। अब आर्कियोलॉजी या फिर आर्कियोलॉजिकल Anthropology और हिस्ट्री दोनों आप कहोगे कि ये दोनों पास्ट की स्टडी करते हैं, तो आर्कियोलॉजिकल Anthropology कैसे उससे डिफरेंट है हिस्ट्री से? हिस्ट्री जो है आपका स्पेसिफिकली वो फोकस किस चीज़ पे कर रहा होता है, जहां तक आपके पास रिटन रिकॉर्ड्स अवेलेबल होते हैं, जहां पे आपके सोर्सेज अवेलेबल हैं, जो चीज़ लिखी हुई है या फिर जिस जो भी इंफॉर्मेशन जिसको आप डिसाइफर कर सकते हो, आप उस चीज़ को हिस्ट्री में मेजर फोकस करके चल रहे होते हो। ऑल्दो इंडिया में एक ट्रेंड है कि कई ज़्यादा उसको एंशिएंट या प्री हिस्ट्री में हम कई सारे पोर्शन को ले लेते हैं, पर टेक्निकली वो हिस्ट्री का पार्ट नहीं रहते हैं, वो आ जाते हैं किसमें, जो रिटर्न रिकॉर्ड नहीं है हमारे पास, वो आपके आर्कियोलॉजी के अंदर में आ जाते हैं। और एक बीच का जोन है जहाँ पे रिटर्न रिकॉर्ड तो मिल रहे होते हैं पर वो डिसाइफर नहीं हो सकते, यानी कि उसको आप समझ नहीं सकते हो, अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हो, कॉम्प्रीहेंड नहीं कर पा रहे हो, उसको आप क्या कहते हो, प्रोटो हिस्ट्री कहते हो। ठीक है, तो प्री हिस्ट्री जिसके रिटर्न रिकॉर्ड्स ही नहीं है आपके पास, प्रोटो हिस्ट्री रिटर्न रिकॉर्ड आपके पास नहीं है, ऐसा नहीं है कि वो होंगे ही नहीं, ऑफकोर्स हो सकता है वो रहे हो पर आपको अब तक मिले नहीं, आपने अब तक शायद डिस्कवर ना की हो, तो उसको आप प्री हिस्ट्री कहते हो। प्रोटो हिस्ट्री वो टाइम है जबकि रिकॉर्ड्स हैं पर आप उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हो, समझ नहीं पा रहे हो, अभी तक आपकी उतनी समझ नहीं हुई है कि आप उसको, उसके सिम्बल्स को, उन सारी चीज़ को डिसाइफर कर पाओ। जैसे for example Indus valley civilization की अगर आप बात करते हो, कई सारे लोग हैं जो इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं, आई थिंक मुझे नाम नहीं याद है, एक प्रोमिनेंट साउथ इंडिया के एक लिंग्विस्ट हैं, वो काफ़ी समय से आ, उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं और कई बार वो क्लेम किए हैं कि बहुत ज़्यादा क्लोज है ट्रांसलेशन के, पर अभी तक वो चीज़ हमको देखने को नहीं मिली हुई है। ठीक है, और हिस्ट्री फाइनली वो पॉइंट होता है जबकि जहाँ के लैंग्वेजेस के, सॉरी, जहाँ के रिटर्न रिकॉर्ड्स भी अवेलेबल है और आप उसको ट्रांसलेट भी कर पा रहे हो, आप उसको डिसाइफर भी कर पा रहे हो, आप कॉम्प्रीहेंड समझ पा रहे हो, तो उसको हिस्ट्री कहते हैं। तो आर्कियोलॉजिकल फार बियॉन्ड जाता है, उसकी जो लेंथ है फार बियॉन्ड है हिस्ट्री के। ठीक है, इस वे में आपको डिफरेंशिएशन देखने को मिल रहा होता है और वो अलग अलग चीज़ें जो मिल रही होती है उसके बेसिस पे सोसाइटी में जो आप कह रहे हो कि खास करके जो एविडेंसेस मिलते हैं वो नेचर कैसा होता है, मटेरियल कल्चर के होते हैं, ठीक है। इसको आर्टिफैक्ट्स भी बोलते हो आप, इंसान ने यूज़ किए होंगे। आप जैसे आज किचन में जो चीज़ें यूज़ कर रहे हो, वॉशरूम में अगर कोई आप चीज़ें यूज़ कर रहे हो, बल्ब है, कोई भी है, मेरे पास घड़ी है, ये आप यहाँ पे पेन आपको मार्कर देखने को मिल रहा है, बोर्ड है, ये सारी चीज़ें मटीरियल है हमारे, जिसके अराउंड हमारी पूरी की पूरी प्रैक्टिस या फिर हमारा पूरा का पूरा एग्जिस्टेंस सेंटर अराउंड कर रहा होता है। तो हमारे बाद ये चीज़ें यहीं पर रह जाएंगी, ऑफकोर्स हम तो पेरिश हो जाएंगे, पर ये चीज़ें यहीं पर रह जाएंगी, किसी और को 500 साल 600 साल बाद मिलेगी तो उनके लिए क्या होगी, एज एक एविडेंस की तरह होगी। तो वही चीज़ है कि आप उन एविडेंसेस के थ्रू इंटरप्रेट करने की कोशिश कर रहे होते हो किसकी, ह्यूमन पास्ट और human past culture and societies को। तो ये हो गया दूसरा। और तीसरा क्या, एंथ्रोपोलॉजिकल लिंग्विस्टिक, लिंग्विस्टिक्स है, ठीक है। लिंग्विस्टिक्स जिसको आप भाषा बोल रहे हो तो भाषा विज्ञान बोल रहे हो, तो उससे काफ़ी ज़्यादा इसके बीच में जुड़ाव आपको देखने को मिल रहा होता है। पर डिफरेंस क्या है कि आप एंथ्रोपोलॉजिकल लिंग्विस्टिक में चीज़ों को एंथ्रोपोलॉजिकली समझ रहे हो, इसमें भी कई सारे डोमेन्स आ जाते हैं, हिस्टोरिकल, स्ट्रक्चरल और एक और है जिसको आप कह सकते हो सोशियो लिंग्विस्टिक। ऑल्दो ये एक अपने आप में एक अलग डिसिप्लिन भी है सोशियो लिंग्विस्टिक की। हिस्टोरिकल में आप लैंग्वेज को हिस्टोरिकली समझ रहे हो कि लैंग्वेज कहाँ से आई, ठीक है, किस तरीके से इवॉल्व हुई, उसका ओरिजिन कैसे हुआ, वो स्ट्रक्चर अराउंड कैसे की, है ना। और जो लैंग्वेजेस आज के समय में लिंग्विस्टिक का मेन फोकस होता है, जो लैंग्वेजेस अवेल, फ्रेंच को पढ़ लिया, इंग्लिश को पढ़ लिया, उस तरह के लैंग और लैंग्वेज के स्ट्रक्चर को समझ लिया, है ना, फंक्शन को समझ लिया, जो आपके पास अवेलेबल लैंग्वेजेस हैं, आपके पास जिसको ट्रेसेबल करने के सोर्सेज हैं। पर आप एंथ्रोपोलॉजिकल लिंग्विस्टिक में जाते हो तो हम उन लैंग्वेजेस पे भी बात कर रहे होते हैं जो कि अब डाई आउट कर चुकी है। कई सारी लैंग्वेज, एक जीएस में क्वेश्चन भी आता है कि डाई डाइंग आउट लैंग्वेजेस के ऊपर आपको एस्से में लिखना पड़ता है या फिर जीएस पेपर में लिखना होता है आर्ट एंड कल्चर के पार्ट में। तो वही है कि कई, कई सारी लैंग्वेज ऐसी हैं जो वर्ज पे है एक्सटिंक्शन के और कई सारी ऑलरेडी डाइड आउट है। तो ये उन सारी लैंग्वेजेस पे भी फोकस कर रहा होता है और उनके ओरिजिन, इवोल्यूशन, कई सारे कॉन्सेप्ट को देख रहा होता है, उनके हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में उसके ऊपर बात कर रहा होता है। दूसरा स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चरल लिंग्विस्टिक्स है, वो वही बात है कि भाषा की एक संरचना को समझना चाह रहा है कि भाषा किस तरीके से हर तरीके हर जगह पे स्ट्रक्चर अराउंड है और क्या दो अलग अलग लैंग्वेजेस के बीच में आपको क्या कॉमनैलिटीज, क्या सिमिलैरिटीज स्ट्रक्चरल बेसिस पे आपको देखने को मिल रही होती है। सोशियो लिंग्विस्टिक आपकी जो ब्रांच है वो बात कर रही होती है कि लैंग्वेज का यूज, लैंग्वेज इन जनरल किस तरीके से मोल्ड कर करी जा सकती है या फिर किस तरीके से बदली बदलती है और बदली जाती है दो जगहों पे, दो अलग परिस्थितियों में, दो अलग सिचुएशन में। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे यहाँ पे बात करता हूँ तो मैं कहूँगा हेलो एस्पिरेंट्स या नमस्कार मेरे दोस्तों मित्रों, इस तरीके से बात करूँगा। आप मुझसे कुछ पूछोगे तो हेलो सर या फिर गुड आफ्टरनून सर या कुछ कर, एक सेट टोन होती है या फिर एक सेट तरीका है, एक लहजा है जिसमें हम बात कर रहे होते हैं। आप और हम अपने दोस्तों से बात करेंगे तो वो लहजा कुछ और होगा, हम अपने एल्डर्स से बात करेंगे तो वो लहजा कुछ और होगा। तो आप देख रहे हो एज और किससे आप बात कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग आपकी भाषा, आपके शब्द, आपका टोन, पिच, हर चीज बदल रही होती है, ठीक है। स्पेस क्या है, लाइब्रेरी में आप तो अलग आपकी टोन होगी, आपकी अलग पिच होगी, और आप अगर प्लेग्राउंड में हो, कहीं पे चीयर कर रहे हो, फुटबॉल खेल रहे हो, रोनाल्डो मेसी को देख रहे हो टीवी पे, तो वहाँ पे आपकी अलग पिच और टोन होगी।
आप अगर स्कूल में हो टीचर के सामने तो एक अलग लहजा होगा, आप जज के सामने हो तो लहजा भी अलग होगा और लेक्सिकन भी जो वहाँ पे स्पेसिफिकली टर्म्स यूज़ किए जाते हैं वो वहाँ पे आप यूज़ कर रहे होगे। तो अलग अलग सिचुएशन, अलग अलग परिस्थितियों, अलग अलग एज ग्रुप, अलग अलग जेंडर, अलग अलग जगहों के हिसाब से भाषा, भाषा का, भाषा का इस्तेमाल और उसकी आप कह सकते हो यूजिबिलिटी, फंक्शनेबिलिटी चेंज होती है, मोल्ड हो रही होती है। तो वो सब आप कहाँ पढ़ रहे होते हो, जिस ब्रांच में उसको सोशियो लिंग्विस्टिक कहते हैं, ठीक है। <clears throat> ऑल्दो ये अपने आप में एक अलग सी डिसिप्लिन भी है, पर इसी से जुड़ती मिलती एक और डिसिप्लिन है जो Anthropology के अंदर में भी आती है और उसको आप क्या कहते हो, एथनोलिंग्विस्टिक्स। हम पढ़ेंगे कभी डिटेल में, इसका पार्ट नहीं है, Ember & Ember ने उसके ऊपर बात नहीं की है तो हम भी उस पर नहीं करेंगे, फोकस हमारा Ember & Ember पर रहने वाला है। नेक्स्ट आपका जो है बायोलॉजिकल Anthropology, लाइक वहां पे हमने बात की कि उसको सोशियो कल्चरल बोलते हैं, सोशल और कल्चरल बोलते हैं, वैसे बायोलॉजिकल को भी आप बायोलॉजिकल या फिर physical Anthropology बोल रहे होते हो। यहाँ पे मोटा मोटी जो एम्बर एंड कह, एम्बर कह रहे हैं, बाकी लोग जो है, बाकी बुक्स जो है वो तो कई सारी इसके अंदर डिविजन गिनाते हैं, पर Ember & Ember जिस पे फोकस करने को कह रहे हैं कि एक है कि ह्यूमन पेलियंटोलॉजी को पढ़ते हो physical Anthropology के अंदर में, और दूसरा ह्यूमन वेरिएशंस को पढ़ते हो। पेलियंटोलॉजी में आप अलग अलग फॉसिल्स को ढूंढ रहे हो, है ना, ह्यूमन के इवोल्यूशन को देख रहे हो, समझ रहे हो, ह्यूमन किस तरीके से उसमें कौन से चेंजेस आए उसको टेक्सोनॉमिकल लेवल पे आप देख रहे होते हो, कहाँ पे वो पहुंचा, प्राइमेट के अलग अलग स्टेजेस हैं आप उनको पढ़ रहे होते हो, समझ रहे होते हो कि प्राइमेट्स के जो ग्रुप है उनका स्ट्रक्चर हमसे कितना अलग है, कितना सिमिलर है, कितना डिफरेंट है, उनका बिहेवियर हमसे कितना सिमिलर है, कितना डिफरेंट है, वो सारी चीज़ को समझ रहे होते हो, पढ़ रहे होते हो। फॉसिल्स को ट्रेस करते हो, फॉसिल्स में आप देख रहे होते हो कि किस बेसिस पे कौन से मॉर्फोलॉजिकल एनाटॉमिकल चेंजेस आए जिसकी वजह से कोई पर्टिकुलर फीचर हमारे अंदर तो है होमोसेपियंस के अंदर, पर हमारे एंसेस्टर्स के अंदर नहीं है। तो ये सारी चीज़ें पेलियंटोलॉजी में होती है। और वेरिएशन में आप ह्यूमन के बीच में और पॉपुलेशन के बीच में वेरिएशन पढ़ रहे हो तो अलग अलग वेरिएशन, जैसे अभी हमने एग्जांपल दिया स्किन टोन का, किसी में लाइटर होना, फेयर होना, किसी में ज़्यादा आप कह सकते हो ऑन द डार्कर साइड होना, आप बात कर रहे हो तो किसी में हाइट का बहुत ज़्यादा होना, किसी में हाइट का बहुत कम होना, विथ आप बात करते हो एडिपोसिटी, कई सारे वेरिएशन आपको देखने को मिलते हैं। ये सारी बाहर है ना फिनोटिपिक लेवल पे हो गए, जेनेटिक लेवल पे भी कई सारे वेरिएशन हैं जो आप यहाँ पे पढ़ रहे होते हो। <clears throat> जैसे ब्लड ग्रुप का एग्जांपल ले सकते हो, है ना, ए है, ए बी है, एम एन एस है, आर एच है, कई सारे डिफरेंट ग्रुप है। डफी सिस्टम आपको देखने को मिलता है, Bombay system of blood grouping आपको देखने को मिलती है। तो अलग अलग ब्लड टाइप्स आपको देखने को मिलता है। हीमोग्लोबिन स्ट्रक्चरली आपको अलग अलग देखने को मिलता है। एच बी एस यानी कि सिकल सेल एनीमिया का अलग हीमोग्लोबिन आपको देखने को मिलता है। अडल्ट है, फीटल है, एम्ब्रियोनिक हीमोग्लोबिन है, तो सब आपको वेरिएशन पॉपुलेशन मार्कर के तौर पर दिख रहे होते हैं। तो वो आप, वो भी आप कहाँ पे पढ़ रहे होते हो, बायोलॉजिकल Anthropology के अंदर में। <clears throat> हमारा जो लाइव क्लासेस होती है, क्योंकि वहाँ पे हमारा फोकस Ember & Ember पे नहीं होता है, Anthropology एज ए डिसिप्लिन पे होता है और UPSC के सिलेबस पे होता है, तो वहाँ पे हम इसके अंदर में कई सारी ब्रांचेस और चीज़ों को पढ़ाते हैं। और उसको अगर आपको ज्वाइन करना है, आपको इंटरेस्ट है, आपको भी जाना है, तो हमने क्या बताया हुआ, एक सोर्स है सीधे जो 21 तारीख से स्टार्ट हो रहा है, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल, वहाँ पे आपकी जर्नी शुरू हो रही है और आप पार्ट, पार्टिसिपेट करते, कर सकते हो इस बैच में। एक पी एम से क्लासेस आपकी जुड़ने वाली है, टेस्ट सीरीज में इन्वॉल्व है, प्राइस फिफ्टीन ट्रिपल नाइन है। वो कब होगा? यूजुअल एम आर पी तो इसकी है जो ट्वेंटी फोर नाइन नाइन पर हो जाएगा आपके लिए फिफ्टीन ट्रिपल नाइन का, अगर आप यूज़ करते हो कोड यू एस लाइव, यानी कि हम और आप लाइव, है ना, अस लाइव, इसको यूज़ करें, मैक्सिमम डिस्काउंट पाएं, ना सिर्फ Anthropology में बट StudyIQ में अगर आप कोई भी कोर्स को वहाँ पे परचेज कर रहे होते हो, बाय कर रहे होते हो तो। नेक्स्ट हम बात कर रहे होते हैं, फोर फील्ड भी हमने देख लिया Anthropology के अंदर में। एक और फील्ड है जो पांचवा फील्ड है, जो यहाँ पे यूजुअली बात नहीं होती पर Ember & Ember के डायग्राम में है तो हम उसको डिस्कस कर लेते हैं। अप्लाइड Anthropology क्या है, इसको कई लोग प्रैक्टिसिंग Anthropology भी बोलते हैं, ऑल्दो डिफरेंस है पर Ember & Ember ने दोनों को एक ही बताया तो हम भी आपको एक ही कह के बता रहे हैं। अप्लाइड Anthropology वो है जहाँ पे आप anthropological knowledge, anthropological text, anthropological theories को प्रैक्टिस कर रहे होते हो, यानी कि उसकी यूजिबिलिटी देख रहे होते हो। फॉर एग्जाम्पल physical anthropology में आप फॉरेंसिक्स को पढ़ रहे हो, ठीक है, वो आपको समझ में आ गया, उसको आपने पढ़ लिया, तो आप उससे क्या कर सकते हो, क्रिमिनल केसेस या फिर पेटर्निटी डिस्प्यूट्स हैं, या फिर आप कह सकते हो पर्सनल आइडेंटिफिकेशन है, उसको आप समझ सकते हो। आपको फॉरेंसिक की साइंस अगर समझ में आ गया Anthropology के अंदर में। सोशल Anthropology के अ, अ, अगर स्तर पे आप बात करते हो तो कई सारी चीज़ें हैं जिसको अगर आपने पॉलिटिकल स्ट्रक्चर समझा तो आप समझ सकते हो कि क्यों, कैसे, किस बेसिस पे इंसान वोट को डालता है, ठीक है। रिलीजन है तो उसकी एग्जिस्टेंस का क्या वजह है। तो हर तरीके के इस सब चीज़ों को यूज़ करके, या फिर आपको क्या प्रोविजन बनाने चाहिए, कई बार गवर्नमेंट ट्राइबल या फिर माइनॉरिटीज़ ग्रुप के लिए, विमेन के लिए, हैंडीकैप के लिए अलग अलग प्रोविजन बनाती है। तो अप्लाइड एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो होता है वो अपनी सोशल Anthropology की नॉलेज का इस्तेमाल करेगा और बताएगा, गवर्नमेंट को सजेशन देगा थ्रू द मीडियम या portal of what is called as advocacy कि आप किस तरीके के स्कीम बनाओ तो ज़्यादा सूटेबल होगी, ज़्यादा एक्सेप्टेबल होगी टू दी रिसिपिएंट पॉपुलेशन या रिसिपिएंट इंडिविजुअल्स। तो I hope this is clear to you. ये सब फील्ड्स थी Anthropology के अंदर में। यहाँ आप देखो ये एक प्राइमेटोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम यहाँ पे दिया हुआ है। खासकर जो लोग आप में से Anthropology यूजीसी नेट के पर्पज से पढ़ रहे हैं उनके लिए ये काफ़ी यूजफुल हो जाता है। कई बार नाम दिया जाता है यहाँ पे हमारा ग्लैडिकास का, अलग-अलग प्राइमेटोलॉजिस्ट का नाम दिया जाता है और उसको मैच करने को कहा जाता है किससे, उसके जो भी, अ, जिस, जिसने रिसर्च की और जिस पर रिसर्च की है ना, जिस प्राइमेट्स के ऊपर, कहीं किसी ने ओरंगुटान के ऊपर की, जैसे ग्लैडिकस का नाम आपको देखने को मिल रहा है, अ, कारपेंटर हैं उन्होंने किसी अलग पे की, कोई हाउलर मॉन्की के ऊपर कर रहा होता है, कोई गिब्बन के ऊपर कर रहा होता है, तो कई सारे लोग आपको देखने को मिलेंगे और उनका नाम आपको मैच करना होता है। तो ये दोनों चीज़ आपने देख ली, समझ ली। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख रहे होते हो ये दो केस स्टडीज है जो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। और केस स्टडीज को सेपरेटली हमने रखा हुआ है, जिसमें से एक वीडियो के स्टार्ट में हमने बोला था हर्जा की पॉपुलेशन, छोटे बच्चे जो तीरंदाजी कर रहे हैं और खाना पका पा रहे हैं, जो कि हम और आप शायद बहुत सारे लोग ना कर पाते हों। नेक्स्ट है स्पेशलाइजेशन ऑफ Anthropology.
ठीक है, Anthropology में खास क्या है, कई बार हमने बताया हुआ है, लेकिन Ember & Ember फिर से कह रहे हैं तो हम भी इसके ऊपर एक बार फिर से चले जाते हैं कि ये कह रहे हैं कि यहाँ पे कई सारी चीज़ें जो हैं आपको, सॉरी इसमें आपको खासियत के बारे में नहीं बताना है, इसमें बताना है कि Anthropology में Ember & Ember कह रहे हैं कि आप किस तरीके तक, किस हद तक जा सकते हो, क्या आ, एक डेप्थ हो सकती है। तो अगर आप Anthropology की हमने अभी बात की, ब्रांचेस क्या क्या हैं, एक सोशियो कल्चरल है, आप सिर्फ कल्चरल कह लो या फिर सिर्फ सोशल कह लो, एक बायोलॉजिकल है, ठीक है, एक आर्कियोलॉजिकल है। तो इसके अंदर और डेप्थ क्या है, अगर कोई पढ़ता है तो क्या कह सकता है कि मैं किस चीज़ में पर्टिकुलरली स्पेशलाइज्ड हूँ, क्योंकि सोशल कल्चरल एंथ्रो में हमने देखा कि बहुत सारी दुनिया जहान की चीज़ें आती हैं, तो आप ये नहीं कह सकते हो कि मैं हर एक चीज़ में पर्टिकुलरली मास्टर कर सकता हूँ, है ना, इतना टाइम किसी के पास नहीं होता है कि हर चीज़ में वो एक्सेल कर पाए। तो आप इन सारी चीज़ों के अंदर एक पर्टिकुलर चीज़ में एक्सेल कर रहे होते हो। फॉर एग्जाम्पल cultural anthropology में किसी का स्पेशलाइजेशन हो सकता है in the field of polity या फिर पॉलिटिकल Anthropology, किसी का हो सकता है रिलीजन के ऊपर, वो कहेगा मैं रिलीजियस Anthropology, विचेस, विचक्राफ्ट, जादू टोने, इन सब पे मेरी खासियत है, महारत है। कोई कह सकता है कि मैं इन सबसे हट के मैरिज का सिस्टम जो अलग अलग कम्युनिटीज, अलग अलग सोसाइटीज, अलग अलग कल्चर में उसके ऊपर, कोई फैमिली, किनशिप, इस तरीके से डिफ आपको न्यूमरस स्पेशलाइजेशन देखने को मिल जाते हैं सिर्फ cultural anthropology के अंदर में। बायोलॉजिकल के अंदर में भी वही है, कोई अपने को कहेगा कि मैं प्राइमेटोलॉजिस्ट हूँ, कोई अपने को कहेगा मैं पेलियंटोलॉजिस्ट यहाँ पे मैं देखने को मिल रहा हूँ, कोई आपसे कहेगा मैं मॉलिक्यूलर लेवल पे, जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के लेवल पे मैं जो प्रैक्टिस कर रहा हूँ उसको मैं जानता हूँ, कोई कहेगा कि मैं साइटोजेनेटिक्स को जानता हूँ, ठीक है। तो अलग अलग इसके अंदर भी स्पेशलाइजेशन है। को, कोई कहेगा मैं जेरेंटोलॉजी को समझता हूँ या पढ़ता हूँ, यानी कि मैं ह्यूमन की एजिंग की प्रोसेस को पढ़ता हूँ, समझता हूँ। कोई कहेगा मैं ग्रोथ को पढ़ता हूँ, कोई कहेगा मैं सोमैटोटाइपिंग को पढ़ता हूँ। तो बहुत सारा एंडलेस इसके अंदर स्पेशलाइजेशन हो सकता है जो Ember & Ember यहाँ पे बताना चाह रहे हैं। नेक्स्ट चीज जो आपकी है <clears throat> वो आर्कियोलॉजी है। आर्कियोलॉजी के अंदर पास्ट सोसाइटीज को पढ़ लो, पास्ट कल्चर को पढ़ लो, वो भी उसके बेसिस पे भी डिफरेंस हो सकता है। अब जैसे कल्चर ही को अलग अलग भाग में बांटा गया है, palaeolithic, middle sorry palaeolithic, mesolithic, neolithic, उसके बाद भी कई सारे कल्चर आपको देखने को आने को मिलता है। ब्रॉन्ज एज कल्चर है, कॉपर एज कल्चर है, आयरन एज कल्चर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये सारी चीज़ आपको देखने को मिली है। इवन पेलियोलिथिक के अंदर पे भी आपको मिडल, अपर, लोअर पेलियोलिथिक देखने को मिल रहा है। तो ये सारे अलग अलग कल्चर है। तो कोई हो सकता है पेलियोलिथिक में अपर का स्पेशलिस्ट हो, कोई हो सकता है मिडल का हो, कोई लोअर का, कोई मेसोलिथिक का एक्सपर्ट हो, कोई नियोलिथिक का हो, कोई कॉपर का, आयरन का, अलग अलग कोई हो सकता है प्रोटोहिस्टोरिक इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक्सपर्ट हो। तो specialisation under anthropology is endless. यहाँ हमने तीन एग्जाम्पल्स के थ्रू वो बताया, Ember & Ember भी इन्हीं एग्जाम्पल्स के थ्रू बता बताना चाह रहे होते हैं। उन्होंने कई सारी चीज़ों को यूज़ किया, कोई साइकोलॉजिकल डोमेन को देख सकता है, ठीक है, कोई इकोनॉमिक एंथ्रोपोलॉजिस्ट बन सकता है, कल्चरल के अंदर में जो एग्जाम्पल वो दे रहे हैं। नेक्स्ट है रेलिवेंस ऑफ Anthropology क्या है, इसकी एक तरीके से ज़रूरत क्या है। तो आज के सोसाइटी में कई बार प्रॉब्लम्स हो जाती है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस के बेसिस पे हम एक दूसरे को जज नहीं कर पा रहे होते हैं, है ना। लोगों का नज़रिया बड़ा वो होता है, सब लोग अपने ही कल्चर को, अपनी चीज़ों को सुपीरियर समझ रहे होते हैं। इस वजह से कई बार कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल इंडिया में अगर आप बात करो तो कास्ट के बेसिस पे, बाहर आप बात करते हो तो रेशियल आपको अभी देखने को मिल रहा है, यूएस में अगर आप देखते हो तो रेशियल जो कॉन्फ्लिक्ट है वो बहुत तेजी से देखने को मिल रहा है। तो Anthropology जो है वो इन्हीं डिफरेंसेस को सॉर्ट आउट कर रहा होता है, इस मिथ को बस्ट करता है कि रेस जैसी कोई चीज़ होती है, कोई नस्ल एक से सुपीरियर और दूसरी नस्ल जो है वो इन्फीरियर है, या फिर कास्ट की जो प्रैक्टिस है कि कोई अगर ब्राह्मण है तो उसके पास वो वहीं पढ़ाई कर सकता है, वहीं इन चीज़ों को कर सकता है, और अगर कोई लोअर कास्ट से आता है तो वो उसको उसके पास पढ़ाई का हक नहीं है, टेम्पल एंट्री नहीं कर सकता है। ये सारी चीज़ों को, मिथ को बस्ट कर रहा होता है क्योंकि वो इन सब चीज़ों को इन डेप्थ पढ़ रहा होता है। तो रेलिवेंस इसकी एंडलेस है। हमने बात की कि अगर आप बायोलॉजी या फिर physical anthropology के अंदर में जाके देखते हो तो फॉरेंसिक की मदद से वो criminal identification, personal identification, paternity disputes को रीड्रेस या सॉल्व करने में भी हेल्प कर रहा होता है। So this was all about today's lecture. I've reminded you uh, two times regarding the starting of the batches from 21st of April, 1 p.m. onwards. You can use the code USLIVE to join that. And in the next lecture, further in the series of Ember and Ember, we'll be going ahead with chapter 2. Before that, of course, we'll go to discuss the case studies mentioned in the chapter 1. Two case studies are left that we will discuss before starting chapter 2. See you in the next video. Thank you. Have a nice day. Signing off.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।